बिहार के सिवान से सांसद रहे दिवंगत बाहुबली नेता मोहम्मद shahabuddin एक बार सुर्खियों में है। दरअसल कोरोना काल में जान गंवाने वाले मोहम्मद shahabuddin पर फिल्म या वेब सीरीज बनाए जाने की चर्चा है। इसके बाद उनकी पत्नी hina shahab ने फिल्म या वेब सीरीज बनाने वालों को चेतावनी दी है। उन्होंने कहा है कि अगर कोई वेब सीरीज बनाता है तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे। बता दें कि hina shahab ने 5 जनवरी 2022 को एक पत्र जारी कर कहा कि मैंने मेरे पति के जीवन पर आधारित अथवा प्रेरित किसी भी प्रकार का film, web series, TV show बनाने का अधिकार किसी को नहीं दिया है। अगर कोई व्यक्ति चैनल, ओटीटी, एसी किसी भी सामग्री का निर्माण करता है तो उसके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। बता दें कि कुछ दिनों से लगातार सोशल मीडिया पर कई वीडियो वायरल हो रहे हैं, जिसमें ये बताया जा रहा है कि रंगबाज राजा नाम की एक वेब सीरीज मोहम्मद shahabuddin और उनकी पत्नी hina shahab पर तैयार हो रही है। सोशल मीडिया पर यह भी बताया जा रहा है कि फिल्म की शूटिंग लखनऊ में शुरू हो चुकी है। इस वेब सीरीज में फिल्म एक्ट्रेस आकांक्षा सिंह shahabuddin की पत्नी hina shahab की भूमिका अदा कर रही हैं। कहा जा रहा है कि रंगबाज वेब सीरीज में मोहम्मद shahabuddin के डॉन से नेता बनने की कहानी है। वेब सीरीज मोहम्मद shahabuddin और hina shahab पर आधारित है। मालूम हो कि इससे पहले बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी पर आधारित एक वेब सीरीज आई थी, जो कि काफ़ी चर्चाओं का विषय रही थी। बता दें कि hina shahab सिवान के पूर्व सांसद मोहम्मद shahabuddin की पत्नी है, जो कि सिवान से तीन बार लालू यादव की पार्टी यानी कि आरजेडी के टिकट पर लोकसभा का चुनाव लड़ चुकी हैं। पहली बार 2009 में hina shahab को निर्दलीय उम्मीदवार ओम प्रकाश यादव ने चुनाव में हराया था। फिर साल 2014 में बीजेपी के टिकट पर ओम प्रकाश ने हिना को हराया। फिर 2019 में कविता सिंह ने जदयू के टिकट से चुनाव लड़ा और hina shahab को हराया। इन तीनों चुनाव के दौरान shahabuddin जेल में बंद थे। दिल्ली के तिहाड़ जेल में ही shahabuddin की तबीयत बिगड़ी थी और कोरोना काल में ही उनका निधन हो गया था। अब उनके अधूरे सपनों को पूरा करने का संकल्प hina shahab ले चुकी हैं। वैसे खबरों की माने तो फिल्म के मुख्य किरदार को बेहतर ढंग से पर्दे पर लाने के लिए आकांक्षा shahabuddin की पत्नी hina shahab से जुड़ी बातों के बारे में जानकारी इकट्ठा कर रही है। हिना के पुराने इंटरव्यू को वो देख रही हैं। hina shahab की भूमिका निभाने वाली आकांक्षा ने अपने करियर की शुरुआत कलर्स टीवी के सीरियल ना बोले तुम ना मैंने कुछ कहा से की थी। इसके बाद उन्होंने साउथ की फिल्मों में काम किया। हिंदी फिल्मों में आकांक्षा ने बद्रीनाथ की दुल्हनिया से डेब्यू किया था। बड़ी बात यह है कि जल्द ही आकांक्षा अजय देवगन की फिल्म रनवे 34 में दिखने वाली है। इस फिल्म में उन्होंने अजय देवगन की पत्नी का किरदार निभाया है। इस फिल्म में वो एक्टर अमिताभ बच्चन और रकुल प्रीत जैसे बड़े कलाकारों के साथ नजर आएंगे। खैर, इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं।
इसके साथ ही इस तरह के और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये वीडियो आप हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें और फॉलो करें।